Hello and welcome to Ayurveda book app. मेरा नाम है डॉक्टर कपिल यादव। मैं आज शेयर करूंगा आपसे रिवीजन की सही स्ट्रेटेजी, प्रैक्टिकल स्ट्रेटेजी। कोई भी आयुर्वेदा का कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपको क्लियर करना हो उसमें आपको एक काम आएगी। कुछ कंसेप्ट बताऊंगा, फिर प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा, फॉलो कैसे करना है। कंसेप्ट समझ लो पहले तो। सबसे ये बात मेरे स्टूडेंट्स को पता है, अक्सर मैं बोलता रहता हूँ, आप भी ध्यान से सुनना और समझना। Revision is the habit of toppers, एक बात। दूसरी, रिवीजन नहीं होता है syllabus कंप्लीशन के बाद, रिवीजन होता है तैयारी के साथ साथ। अक्सर स्टूडेंट्स को ये लगता है कि पहले पूरा syllabus कंप्लीट कर लेते हैं फिर हम रिवीजन करेंगे। syllabus कंप्लीशन के बाद क्या हालत होती है, फिर वापस से वहीं पे जीरो पे आ जाते हो, क्योंकि इतने टाइम तक वो चीज़ पढ़ी नहीं। syllabus कंप्लीशन में तो आपको लग जाएगा, अगर आप डीप स्टडी कर रहे हो तो पाँच छः महीने लगेंगे एटलीस्ट, फिर से जीरो पे आ गए। तो क्या याद रखा आपने अब तक? आपने याद रखना revision is the habit of toppers. और मैं स्ट्रेस डाल रहा हूँ हैबिट वर्ड पे, ठीक है। It's hard to get by, लेकिन अगर आई आपके पास आ जाती है तो आपको सिंगल हैंडेडली जो है कोई भी एग्जाम क्लियर करवा देगी। तो ये हैबिट आपको डेवलप करनी है, ध्यान रखना। You can not decide your future but you can decide your habits and those habits will decide your future. ठीक बात है, ओके। अब ये जो रिवीजन हम कर रहे हैं इसको प्रैक्टिकली फॉलो कैसे करें, तो आपको जो सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको थ्री आवर्स रिवीजन के लिए मेरे हिसाब से डिवोट करना चाहिए। मेरे स्टूडेंट आज के टाइम में हर आयुर्वेदा के गवर्नमेंट कॉलेज में सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है, टॉपर्स भी रहे हैं, कुछ ने तो अपनी कोचिंग भी ओपन कर रखी है। तो आपको ध्यान रखना है, ये मेथड ऑफ फॉलो करो, आप बहुत ईजिली निकाल सकते हो कोई भी गवर्नमेंट के एग्जाम। तीन घंटे में डिवाइड कर लो, ठीक है, रिवीजन को, पहला घंटा, दूसरा, तीसरा, ठीक है। फर्स्ट आवर या वन आवर में आपको क्या करना है, वन आवर आपको डिवोट करना है प्रीवियस डे, पिछले दिन जो आपने पढ़ा है उसको रिवाइज करने के लिए। नेक्स्ट आवर आपको डिवोट करना है पिछले सप्ताह में, प्रीवियस वीक में जो आपने पढ़ा है उसको रिवाइज करने के लिए। लास्ट वाला आवर आपको डिवोट करना है पिछले महीने में जो आपको पढ़ा है उसको रिवाइज करने के लिए। अब आपको ये डाउट होगा कि पिछले वाला दिन तो ठीक है, समझ आता है कि एक घंटे में हम रिवाइज कर लेंगे, पिछले सप्ताह पिछले महीने का ये कैसे एक घंटे में रिवाइज करेंगे? तो एक्चुअल में वो एक घंटे में नहीं हुआ, आप उसको पूरा बना के देखो। तो आप day one two three four five six seven ऐसे अगर आप फॉलो कर रहे हो तो डे वन पे आपने आज से सपोज करो प्रिपरेशन स्टार्ट की, तो डे टू पे आप पहुंचोगे तो डे टू का तो आपने नया पढ़ा ही, प्लस आपने डे वन का भी जो है रिवाइज किया वन आवर के लिए। डे थ्री पे जब पहुंचोगे तो डे टू का एक एक घंटे के लिए रिवाइज किया, प्लस डे वन का किया। ऐसे बढ़ते बढ़ते जब आप डे एट पे पहुंचोगे तो आपने जो है डे सेवन्थ का एक घंटा रिवाइज किया, प्लस वन टू सिक्स के जो हैं वो आपने एक घंटा रिवाइज किया, और वन टू सिक्स वहाँ पहुँचने के पहले भी आप हर दिन रिवाइज करते हुए आ रहे थे, तो टॉपिक टॉपिक इतना कंसाइज, इतना समराइज हो चुका है आपके लिए, बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा आपके लिए, आप बहुत ईजीली कर पाओगे। ऐसे ही जब आप मंथ के एंड में पहुंचोगे तो आप पहली बार उसको वन आवर में नहीं कर रहे हो, उससे पहले आप कई कई बार छोटे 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 टॉपिक करके भी उसको कर चुके हो, तो आपको बहुत ईजिली समराइज हो जाएगा।
इन केस की मान लो ना भी हो, पूरा syllabus है, इतना बड़ा हो गया, नहीं किसी तरह हो पा रहा, तब क्या कर, तो भी आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट में टिक करवाता हूँ ना, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको टिक करो, ये आता ही आता है, तो एटलीस्ट उनको तो रिवाइज करोगे, तो वो जो आपके हाई यील्ड पॉइंट्स हैं, एफ ए क्यूज है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, वो आपको पचास सौ बार, सैकड़ों बार रिवाइज हो चुके होंगे और वो आपके बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, ये एक प्रैक्टिकल तरीका हुआ। दूसरा, कई बार क्या होता है, स्टूडेंट बोलता है कि हम पे तो इतना टाइम ही नहीं होता, हम क्या करें, है ना, तीन घंटे सिर्फ रिवीजन, तो नया टॉपिक कब पढ़ेंगे। तो एक बात को आप ध्यान रखना, ठीक है, टाइम आप प्लस माइनस कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन कि आपका कौन सा एग्जाम है और कैसे, है ना, आपको कितना मिल रहा है, लेकिन रिवीजन आपको ज़रूर करना है। बाई चांस ऐसा हो ही जाए, ठीक है, कि या तो रिवीजन ही कर सकते हो या तो नया ही पढ़ सकते हो, ये हालत आ गई, तो बेहतर है कि रिवीजन कर लो, क्योंकि नया जो आप पढ़ने वाले हो, ठीक है, अगर वो आपका एग्ज़ाम कल परसों नहीं है, ठीक है, तो आपको कोई काम आने वाला है नहीं, ठीक है, जब तक आप रिवीजन करोगे नहीं, वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपका साथ कभी भी नहीं देने वाला, ठीक है। तो बेहतर है कि आप पुराना ही रिवाइज कर लो, जब वही याद हो जाए तो ही काम आएगा, नया पढ़ के भी क्या फ़ायदा जब रिवाइज नहीं हो पा रहा तो, ठीक है, समझे। तो फिर से रिवाइज करा देता हूँ आपको, revision is the habit of toppers. Revision नहीं होता है syllabus कंप्लीशन के बाद, रिवीजन हमेशा चलता है साथ साथ में, और दोनों में से एक चूज करना हो तो रिवीजन चूज करोगे, तीन पार्ट में डिवाइड करोगे उसको, ठीक है, पहला घंटा, दूसरा घंटा, तीसरा घंटा। पहले घंटे में पिछले दिन का, दूसरे में पिछले सप्ताह का, तीसरे में पिछले महीने का रिवाइज करोगे। ऐसे करना, ये सिंगल हैंडेडली आपको स्कोर कराएगी। और ये मत समझना कि जैसे अरे ये तो सभी को पता चल गया, सभी रिवाइज कर लेंगे, ठीक है, नहीं, इतने सारे स्टूडेंट होते हैं, हर बार नया कोई टॉपिक कराते हैं, नया हर कोई पढ़ता है एक बार अपनी तरफ से, ठीक है, एमसीक्यू लगाते हैं एक बार हर कोई लगा लेता है, ठीक है, लेकिन जो रिवीजन की हैबिट है ना, वो नहीं डेवलप हो पाती, ठीक है, वो बहुत रेयर पाई जाती है और वो उन्हीं में पाई जाती है जिन जो टॉपर्स है, वो हैबिट बनानी पड़ती है, नहीं मिलती। नया नया तो सब पढ़ लेंगे, एक बार देखना आप सबकी बुक कलर मिलेगी, सब कुछ पढ़ा मिलेगा, लेकिन क्यों नहीं हुआ फिर, ठीक है, रिवीजन नहीं है, याद नहीं, ठीक है, रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है, इस पर ध्यान दीजिए आप। Thank you. कोई डाउट हो तो मेरा नंबर तो आपके पास है ही, मुझे बताइएगा। Thank you.